Hello good morning everyone and welcome to my new blog. तो वीडियो है थर्सडे मॉर्निंग की और मैं उठ के आ गई थी हाथ मुंह धो के अपने किचन में, क्योंकि बच्चों को ना स्कूल जाना था और आज आरू को भी मैं स्कूल भेजने वाली थी, क्योंकि सर्दी का तो ये है ना कि रोज़ ही ऐसे पड़ रही है मतलब धूप आने के कोई चांस नहीं है कि धूप भी आएगी और अगर आ भी रही है ना धूप तो साढ़े तीन बजे के लगभग आ रही है, वो भी थोड़ी थोड़ी धूप। तो फिर वही था कि कितनी छुट्टियाँ करवाऊँ, एक दिन की ठंड हो तो चलो करवा लें, दो दिन की हो तो करवा लें। लेकिन फिर बाहर देखा तो इतनी धुंध पड़ रही थी और फिर सोचा नहीं आज तो भेजना ही पड़ेगा, क्योंकि पिछले कल ना मैंने आरू की छुट्टी करवा दी थी ठंड के चलते कि काफ़ी ठंड थी बाहर तो। और मयंक का तो ये है ना थोड़ी बड़ी क्लास है तो इसको सिलेबस वगैरह और डेट शीट वगैरह भी मिल गई है, इसके पेपर भी आ रहे हैं, तो उसकी छुट्टी मैं नहीं करवा सकती थी क्योंकि स्कूल में भी रिवीजन वगैरह चल रही है। तो तो मैं बना रही थी बच्चों के लिए लंच के लिए भी, ब्रेकफास्ट के लिए भी, मतलब सबके लिए। मैं बना रही हूँ बैंगन का भरथा और मटर डाल के मैं बनाऊँगी। मटर डाल के ही मैं बनाती हूँ, ऐसे खाली वैसे बैंगन का भरथा मुझे पसंद नहीं है और बच्चे भी पसंद नहीं करते, इसलिए मैं ना मटर डाल के ही बनाती हूँ। तो इसके लिए भरथे के लिए ना बिल्कुल कच्ची कच्ची सी मटर होती है ना, वही मैं लेती हूँ ताकि सही से ये पक जाए और अच्छा भी लगे खाने में, क्योंकि इसको ना मैं मेरे को प्याज में ही पकाना होता है मटर को थोड़ी देर के लिए। तो कढ़ाई में ऑयल ले लिया था, गर्म होते के साथ ही मैंने इसमें डाला था जीरा, प्याज, लहसुन और हरी मिर्च जो मैंने कट करके रखी थी। और इसको प्याज को ना ज़्यादा नहीं भूनना है, प्याज थोड़ा कच्चा कच्चा ही रहे ना तो ही अच्छा टेस्ट आता है भरथे में। और मैं तो ऐसे ही बनाती हूँ, अगर आप किसी अलग तरीके से बनाते हो तो वो अलग बात है, लेकिन ऐसे ट्राई करिएगा काफ़ी टेस्टी बनता है भरथा। और प्याज को हल्का सा पकाने के बाद मैं इसमें डाल देती हूँ हल्दी। हल्दी को थोड़ा सा भून के फिर मैं इसमें डाल दूँगी मटर। मटर के साथ ही फिर इसमें थोड़ा सा नमक भी डाल देना, तो इससे क्या होता है कि मटर जो है वो जल्दी पक जाते हैं। दो तीन मिनट पकाने के बाद फिर इसमें बारीक कटा हुआ टमाटर डालना है और साथ ही साथ मैं डाल दूँगी अपने ड्राई मसाले। थोड़ी देर पकाने के बाद टमाटर जो है ना वो अच्छी तरह से गल गए हैं और जो इसमें मैंने डाला था, जो भी ऑयल वगैरह डाला था वो भी सेपरेट हो गया था इससे। और फिर मैंने लास्ट में डाल दिया था इसमें बैंगन, फिर डालूँगी मैं हींग। तो यहाँ पे सब्ज़ी तो रेडी हो गई थी और अब मुझे उठाना था मयंक को, तो साथ ही साथ मैंने मयंक को भी उठा दिया था। वो चला गया था नहाने और अब मैं तो अपने किचन के काम कर ही रही थी। अभी टाइम ज़्यादा नहीं होता ना, तो उसके उठने का टाइम है, मैं साढ़े सात बजे उसको उठाती हूँ, क्योंकि नौ बजे जाना होता है ना, तो फिर इतनी जल्दी भी नहीं सुबह सुबह मैं उठा देती हूँ। तो साढ़े सात बजे उठने के बाद वो अपने ब्रश वगैरह करता है, फिर नहाते धोते वही है साढ़े आठ बजे तक वो रेडी हो जाता है। आरू का टाइम साढ़े नौ का है। वैसे तो मैं दोनों को साथ ही भेजती हूँ, लेकिन आजकल ज़्यादा ही सर्दी हो रही है ना, तो मैं आरू को फिर साढ़े नौ बजे ही भेज रही हूँ।
और मयंक को भेजने के बाद ही फिर मैं उसको रेडी करती हूँ। किचन से बिल्कुल फ्री हो जाती हूँ ना, जैसे ही दोनों बच्चों का लंच पैक कर देती हूँ, ब्रेकफास्ट वगैरह बना देती हूँ। फिर उसके बाद मैं आरू को करती हूँ रेडी और इससे पहले जो है उसके पापा उसको उठा देते हैं। धीरे धीरे करके मतलब थोड़ा उसको उठाते रहते हैं तो उसके साथ थोड़ी गप्पे वगैरह मारते रहना तो वो उठ जाता है। अगर फिर से उसको वैसे ही छोड़ दे तो दोबारा वो सो जाता है। तो इसलिए मैंने उनको बोल दिया था कि आप इसको उठाओ, इतने मैं जो भी है इनका ब्रेकफास्ट लंच वगैरह जो भी है मैं इनका रेडी कर लेती हूँ। तो मयंक चला गया था अब तक स्कूल और आरू को भी मैंने नहला दिया था किचन से फ्री होने के बाद ही। नहला के इसको ना मतलब सर्दी तो सबको ही लगती है, लेकिन इसका ये रहता है कि नहाते के साथ ही मतलब पहले ही हीटर ऑन करके आओ, जब भी मैं बाथरूम से आऊँगा। काफ़ी सर्दी है इसलिए तो नहा के थोड़ी देर हीटर के आगे बैठा था, इतने मैंने जो भी इसकी ड्रेस वगैरह लेनी थी वो ले ली। अब ये कि सर्दी तो है तो अपनी तरफ़ से मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि अच्छे से मैं इनको कपड़े वगैरह पहना के भेजूँ, ताकि ठंड ना लगे बिल्कुल भी। क्लास में भी क्या होता है ना, क्लासरूम जो होता है ना, वो भी काफ़ी ठंडा होता है, डेस्क वगैरह पे बैठते हैं, वो भी ठंडे होते हैं। तो कहता तो ये रोज़ ही है, ठंड लगती है, काफ़ी ठंड लगती है। लेकिन इसके साथ ये है कि बस इसको मैं जो भी पहनाती हूँ ना, वो आराम से पहन लेता है। हालाँकि मयंक का ऐसा नहीं है, वो अपनी मर्ज़ी से ही पहनता है, उसको ज़्यादा कपड़े पसंद नहीं है पहनना। तो वो इनर जो है ना, वो भी मैं उसको बोल बोल के पहनाती हूँ, नहीं तो वो इनर भी ना पहने। और इसका ये है, मैं जो इसको पहना दूँगी, अपने चुपचाप पहन लेगा, ग्लव्स, कैप वगैरह सब ये लगा के जाता है। तो इतने मैं इसको रेडी कर रही थी, इतने ये भी मयंक को छोड़ के आ गए थे। तो फिर अभी सुबह सुबह का ये टाइम होता है कि बच्चों को छोड़ के ना दूध लाना होता है, तो जैसे ही ये दोनों को ले जाते थे अभी नौ बजे, फिर उसके बाद दूध लेके आते थे क्योंकि दूध का भी टाइम हो जाता है ना। तो मैंने इनको बोला कि चलो इतने मैं इसको रेडी कर लेती हूँ, आप इतने दूध लेके आओ। तो फिर इनको मैंने भेज दिया दूध लेने के लिए और जो भी बाकी के काम बचे थे, जैसे इसको ब्रेकफास्ट वगैरह करवाना, वो मैंने कर लिया। फटाफट इसको खिला के फिर इसको भेजते के साथ ही मैंने रख दी थी सुबह की चाय। इतने में चाय बनती, इतने में वो भी आ गए थे। चाय पी के फिर मैं लग गई थी अपने बाकी के काम में, क्योंकि मयंक के पापा का तो क्या है ना, वो थोड़ी लेट ही जाते हैं। सर्दियाँ भी हो रही है बाहर तो इस करके ना काफ़ी दिन से वो लेट ही जा रहे हैं। तो पहले तो मेरा ये रहता था कि सबके जाने के बाद ही मैं अपने घर के काम करती थी, लेकिन अब ये है कि उनके जाने से पहले ही मैं घर के काम कर लेती हूँ, वो थोड़ी लेट जाते हैं इसलिए।
तो बस वो अपने नहाने धोने में लग जाते हैं, अपना वो तैयारी करते हैं जाने की इतने इतने मैं लग जाती हूँ अपनी साफ़ सफाइयों में। तो मैंने काफ़ी दिन से सोच रही थी कि मैं इस बेडशीट को चेंज करूँ, हल्की सी भी धूप आए तो मैं चेंज करूँ, लेकिन मैं बड़े दिनों से धूप का वेट कर रही थी, लेकिन धूप तो आई नहीं। तो बस आज मैंने सोचा कि नहीं, काफ़ी दिन हो गए, धूप का तो कोई पता नहीं है कब आएगी कब नहीं आएगी, तो इसको चेंज तो करना ही पड़ेगा। तो आज मैंने चेंज करके वैसे रखती है, तो थर्सडे वाले दिन ना मैं कपड़े वगैरह कम ही धोती हूँ। तो चेंज तो मैंने बेडशीट कर दी है, अब वो कब धुलती है एक दो दिन में देखते हैं। बाकी धूप नहीं आएगी जब भी कपड़े धोने ही पड़ेंगे। सोचा तो मैंने यही था कि धूप आएगी तो चलो थोड़ा सा ये रहेगा कि जो बड़ी बड़ी चीज़ें होती हैं जैसे बेडशीट वगैरह होते हैं तो वो ना आराम से वो सूख जाए ना ऊपर ही तो सही रहता है। छोटे कपड़े तो फिर हम मैं नीचे भी फैला के रख देती हूँ जैसे सोफ़े पे, चेयर वगैरह पे, लेकिन वही है कि बेडशीट वगैरह हो तो उनको मतलब नीचे इतनी जगह होती नहीं है कि मैं नीचे फैला के रख दूँ। मुझे तो अच्छा नहीं लगता बिल्कुल भी सारे में कपड़े ही कपड़े ऐसे रखना, इसलिए मैं धूप का ही वेट कर रही थी। लेकिन चलो एक दो दिन में धूप आती है तो उसको धोती हूँ, बाकी देखते हैं क्या होता है। तो ये वाला जो ब्लैंकेट है ना, ये मैंने इसी रूम के लिए रखा है और इसको मैं फ़िलहाल फ़ोल्ड करके ना मैं यहीं पड़े रहने देती हूँ, क्योंकि जैसे बच्चे स्कूल से आते हैं ना तो उनको टीवी देखना होता है जब वो उठ लेते हैं। नहीं तो अगर इसको मैं अंदर रख दूँ ना तो फिर वो तो उठते नहीं है लेने के लिए ब्लैंकेट वगैरह, तो वो ऐसे ही ठंड में बैठे रहते हैं, इसलिए वहीं पे पड़ा हो ना तो वो उठा के ले लेते हैं। और बस ये थोड़ा बहुत जो था बेडशीट वगैरह उठाने का काम ये हो गया था। साथ ही साथ मैंने झाड़ू भी लगा लिया था। बस झाड़ू लगाने के बाद मैं कर लूँगी डस्टिंग और फिर मैं लगा लूँगी पोछा। और ना आज मुझे जाना था मार्केट कुछ सामान लेने के लिए, इसलिए भी मैं थोड़ा जल्दी काम कर रही हूँ कि चलो थोड़ा जल्दी से काम हो जाए तो फिर मैं टाइम से मार्केट निकल जाऊँ। और फिर मार्केट से आते आते ही ना मैं आरू को ले लेती हूँ स्कूल से, उसका टाइम दो बीस का है तो फिर इतना तो टाइम मार्केट में भी लग ही जाएगा। इसलिए मैं थोड़ा सोच रही हूँ कि चलो जल्दी जल्दी काम कर लेती हूँ, फिर जैसे ही अपने काम पे जाएंगे तो मैं इनके साथ ही चली जाऊँगी, ये मेरे को मार्केट छोड़ जाएंगे और फिर ये चले जाएंगे अपने काम पे। कुछ इस करके भी मैं अपना काम जल्दी जल्दी कर रही थी, नहीं तो वैसे थोड़ा लेट हो ही जाती हूँ। वैसे तो इनके जाने से पहले हो ही जाती हूँ फ्री, लेकिन कुछ एक काम जो है ना वो मैं अपने बाद में ही करती हूँ, इनके जाने के बाद ही।
अभी हुआ ये था ना कि आ, मेरा मूड थोड़ा सा ऑफ़ हो गया था क्योंकि आरू जो है ना वो स्कूल जाते टाइम बिल्कुल भी नहीं रोता है। आज तक मतलब रोया ही नहीं है वो जब से स्कूल जाने लगा है। आ, बड़ी खुशी खुशी से वो जाता है और मैं भी उसको उस तरह से ही रेडी करती हूँ कि वो रोए ना, क्योंकि वो भी रो के जाए ना तो मेरा भी पीछे से मन नहीं लगता। और हुआ ये कि रास्ते में उसने देखा है कि कुछ बच्चों की छुट्टियाँ पड़ गई हैं अट्ठाईस तारीख तक और वो स्कूल से वापस आ रहे हैं जिनको मैसेज नहीं पहुँचा या उनको मैसेज का पता नहीं लगा होगा शायद। तो वो बच्चे स्कूल से वापस आ रहे हैं, कई स्कूलों से मतलब उसके स्कूल से तो नहीं। तो फिर अचानक से मतलब इसके पापा ने पूछ लिया होगा भाई क्यों आ गए स्कूल से वापस या तो फिर उन्होंने बोला कि ऐसे ऐसे छुट्टियाँ पड़ गई हैं। तो इसने सुना तो इसको बुरा लगा और इसने बोला होगा अपने पापा के साथ कि पापा कहीं हमारी भी तो नहीं छुट्टियाँ पड़ गई हैं। तो फिर उन्होंने बोला कि चलो स्कूल चल के देखते हैं, पड़ी होंगी तो हम वापस आ जाएँगे। तो बड़ा उस बात को लेके खुश हो गया होगा कि हाँ सबकी तो पड़ रही हैं, मेरी भी पड़ गई होंगी। तो आगे चल के पता चलता है कि नहीं, उसकी तो कोई छुट्टियाँ नहीं पड़ी है। तो फिर ये बोलते हैं कि बस वहीं पर ही ना इसका मूड ऑफ़ हो गया और ये रोने से लग गया।
तो फिर सारी बात इन्होंने आके मेरे को बताई तो मुझे भी अच्छा नहीं लग रहा था और क्योंकि ना इसको मैं कभी भी रोते हुए नहीं जाने देती हूँ। अगर मतलब कभी भी ये छुट्टी करने के लिए नहीं बोलता है, कभी भी रो के नहीं जाता है तो अगर कभी बार ये बोल भी देना कि मेरा मूड नहीं है, मैं नहीं जाऊँगा स्कूल, मेरा मन नहीं है तो मैं ज़िद नहीं करती क्योंकि ये कभी बोलता ही नहीं है, कई बार ही बोल देता है तो फिर मैं इसकी छुट्टी भी करवा लेती हूँ, क्योंकि इसने मेरे को कभी स्कूल के लिए परेशान किया नहीं है। इसलिए मैं आराम से इसकी छुट्टी करवा देती हूँ, मैं कुछ नहीं कहती, ठीक है आज मूड नहीं है जाने का तो कोई बात नहीं, घर में पढ़ लेंगे। तो इस करके फिर काम में भी मन नहीं लग रहा था कि कहीं वो रोया तो वो थोड़ी देर ही होगा, फिर तो खैर अपने जो भी दोस्त वगैरह हैं या क्लास में टीचर वगैरह के साथ सही हो गया होगा उसका मूड, लेकिन फिर भी मेरे को थोड़ा सा लग रहा था। तो बात करते करते देखिए सारे काम हो गए हैं, ब्रेकफास्ट भी हमने कर लिया है और अब मैं आ गई थी किचन की सफ़ाई करने के लिए। किचन की सफ़ाई मैं कर लूँगी, बर्तन वगैरह मैं धो लूँगी और उसके बाद ना जैसे कि पिछले कल ही मैंने पूरे घर में अच्छे से पोछा लगाया था, जहाँ मेरे को हाथ से लगाना था वहाँ मैंने हाथ से भी पोछा लगा लिया था। और आज मैं अंदर के जो मेरे दो रूम है ना उनको मैं छोड़ दूँगी और बाकी बाकी घर में मैं पोछा लगाऊँगी। बालकनी वगैरह भी मेरे को आज साफ़ करनी है तो वो भी मैं साफ़ कर लूँगी। और इसी के साथ मैं अपनी इस वाली वीडियो का भी एंड करूँगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलती हूँ मैं आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.